Meter bridge एक ऐसी डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम किसी अननोन रेजिस्टेंस को निकाल सकते हैं। अब आप कहेंगे साहब व्हीटस्टोन ब्रिज भी तो यही कर रहे थे। हाँ, वो भी कर रहे थे, अननोन रेजिस्टेंस को निकाल सकते हैं। और ये <clears throat> बेस्ड है on the principle of Wheatstone bridge. Wheatstone bridge के प्रिंसिपल पर बेस्ड है। अब जो हम बता रहे हैं उसी को आपको एज इट इज़ लिख लेना है, हम लिखवा नहीं रहे, थ्योरी लिखी हुई है। देखो Meter Bridge नाम से लग रहा है कि कुछ एक मीटर का वायर होगा, ठीक है। तो इसको बनाने का तरीका ये होता है कि एक, एक लकड़ी का पटरा होता है, वुडन बोर्ड होता है। तो एक वुडन बोर्ड है, हम सीधा सीधा बना रहे हैं, टू डी डायग्राम समझिएगा उसको। एक वुडन बोर्ड है जिसे पाटा होता है जिसमें आप लोग बैठते हो, अभी उधर चौड़ा जा रहा है, भाई इतना क्या करें, नहीं बना पाते। एक वुडन बोर्ड है और इस बोर्ड पर एक मीटर लंबा तार लगाया जाता है। अब कैसे लगाएंगे जरा ध्यान से समझिएगा। इसमें हम करते क्या हैं, अब चूंकि ये तो लकड़ी का है ना, तो तार कैसे कसोगे जाकर के, तो हम एक कॉपर की एक स्ट्रिप ऐसे लगा देते हैं। एक कॉपर की स्ट्रिप ऐसे लगा दी हमने, ये कॉपर की स्ट्रिप है, ठीक है, मतलब एक पत्ती ली कॉपर की और उसमें जड़ दी, और इस स्ट्रिप में हमने ये तीन जो है ये पेंच लगा दिए, ये तीन पेंच लगा दिए उस पेंच में तार को टाइट करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर हमने एल शेप की दो स्ट्रिप ली ऐसे, एक थोड़ा इसके बराबर बनाइए, यहाँ पर एल शेप की दो स्ट्रिप ली हमने ऐसे, एक ये एल शेप की ली और एक यहाँ पर एल शेप की हमने स्ट्रिंग ऐसे ली। ये पत्तियां हैं, कॉपर की पत्तियां हैं, ठीक। ये हमने एक तरीके से इस शेप की पत्तियां ले आए मार्केट से और अपने लकड़ी का पाटा उसमें जड़ दिए, ठीक है। और पत्तियों में ऐसा किया, यहाँ होल बनवा दिया, एक दो तीन पेंच लगाने के लिए, ठीक है, ऐसे इसमें पेंच लगा दिए। <clears throat> अब पेंच में क्या करेंगे, तार को ऐसे हम टाइट कर देंगे। अब समझिएगा <clears throat> इसमें क्या करते हैं, ये यहाँ पर एक मीटर लंबा तार लगा देते हैं, Meter Bridge है ये। अब तार को लगाने के लिए हम करते क्या हैं कि तार के नीचे नीचे एक, एक स्केल लगा देते हैं। स्केल अगर यहाँ लगी हो, <clears throat> हमने ये स्केल लगा दी, इसके ऊपर तार लगाया भाई साहब। उससे फ़ायदा ये होगा ना कि जिस पॉइंट पे हम तार को देखेंगे उस पॉइंट पे रीडिंग मालूम हो जाएगी कि ये कितना सेंटीमीटर लंबा तार है, ठीक है। भाई जैसे अब तार में यहाँ आपने छुआ तो मालूम यहाँ सत्रह सेंटीमीटर लिखा हुआ है, तो आप समझ जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक जो तार लगाते हैं, जो वायर लगाते हैं कॉपर का या जिस जो भी तार लगाएं, ठीक है, उसका हम एक मीटर स्केल के ऊपर लगाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करते हैं, इन दो जो आपकी पेंच हैं उनके बीच में एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगा देते हैं। अभी हम बताएंगे क्या होता है। ये रेजिस्टेंस बॉक्स होता है, इसमें रेजिस्टेंस लिखे होते हैं, ऐसे लगा देते हैं, इसमें रेजिस्टेंस लिखे होते हैं, ठीक है।
एक तरीके से कुछ नहीं, एक बॉक्स होता है, अंदर कुछ नहीं दिखेगा आपको, एक ऐसे बॉक्स होता है ऐसे, ठीक है, और उसमें ऐसे कॉपर की ऐसे इस प्रकार से स्ट्रिप लगी होती है ऐसे, ठीक है, और यहाँ बीच में छेद होते हैं ऐसे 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 यहाँ छेद होते हैं, ठीक है, और यहाँ से आप एक तार यहाँ से लगाते हो, एक तार यहाँ लगाते हो, यहाँ से करंट जाती है, यहाँ से करंट बाहर निकलती है। तो जिस यहाँ पर लिखा होता है टू ओम फाइव ओम ऐसा लिखा होता है, तो जो की आप निकालोगे उतने ओम का रेजिस्टेंस वहाँ क्रिएट हो जाएगा। क्यों होगा अभी हम बात बात करेंगे, ये कैसे काम करता है वो बाद में बात करेंगे। हाँ होता है, अब वो कैसे छोड़ो, रेजिस्टेंस बॉक्स से लगा होता है, ठीक है। इसके बाद जिस वायर का रेजिस्टेंस निकालना होता है वो अननोन रेजिस्टेंस होता है, वो इसके बीच में लगा दिया जाता है, ठीक है। इसका हमने क्या मान लिया, एस, ठीक है, और इसके बीच में एक हम सेल लगा देते हैं, सेल, और सेल को हम वेरिएबल उसका बनाते हैं, मतलब उसकी जो वैल्यू है वो वेरी कर सकते हैं। तो इसमें एक रियोस्टेट लगा दिया जाता है, ये रियोस्टेट होता है ऐसे, ये क्या है, रियोस्टेट। कैसे काम करता है सिलेबस में आपके है नहीं, फिर भी किसी दिन बता देंगे। अच्छा, या तो रियोस्टेट लगा दो या सेल में आप एक एरो बना दो। एरो का मतलब क्या होता है, वेरिएबल रेजिस्टेंस। आपने देखा होगा पिक्चरों में दिल के ऊपर एक एरो बना होता है, तो काहे के लिए एरो बना होता है, वो वेरिएबल होता है। हाँ, कभी किसी के साथ डेटिंग कर रही, कभी किसी के साथ डेटिंग कर रही हैं, कहीं वो लंदन, कहीं अपने पति को छोड़ के अब वो बॉयफ्रेंड साथ ब्रिटेन चली गई है, नहीं लंदन में ही तो ब्रिटेन है, ब्रिटेन में लंदन है <laughs> जो भी है। तो यानी कि वो पिक्चर वाले चूतिया थोड़े हैं, उनको भी साइंस आती है, तो इसीलिए वो हार्ट में वो एरो बनाते हैं। साइंस के हिसाब से उसका मतलब क्या होता है, हाँ साइंस के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, उसमें मैं मैथमेटिक्स साइंस का टीचर हूँ तो साइंस के हिसाब से बात करता हूँ, वो लोग जानते हैं भाई। और यहाँ पर एक की लगा देते हैं, है ना, और इस प्रकार से हमने इसको जोड़ दिया। समझ में आ गया? तो ये अरेंजमेंट समझ में आ गया। अब जैसा है वैसा ही है, ठीक है, साफ साफ तो बना है ना। अब जरा देखिए ध्यान से, इसके बाद जो इसका एक मिड पॉइंट होता है, यहाँ से एक तार निकाला और एक लगाया गैल्वेनोमीटर, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, गैल्वेनोमीटर से दूसरा एक तार निकालेंगे और उस तार को अपने हाथ पकड़ लेंगे। अब अपने हाथ में पकड़ोगे तो वो बड़ा लुंज पुंज तार होगा, कहीं पर अगर टच कराओगे तो तार बड़ा वैसा होता है ना। तो तार को हार्ड कैसे किया जाए, तो एक जॉकी होती है। क्या होती है? जॉकी। की होती है समझे, टेस्टर देखे हो आप, ये टेस्टर है, बस जॉकी टेस्टर तरह होती है, ठीक है। दूसरा तार निकालेंगे, ये टेस्टर खोलेंगे, यहाँ पर ऐसे टाइट कर देंगे और ये पूरा आपका मेटल का बना हुआ है और उसके ऊपर प्लास्टिक चढ़ी होती है और ये इसका टिप खुली होती है। तो एक तरीके से जो दूसरा तार इससे निकलेगा ना, उसको अपने हाथ में पकड़ने के बजाय जॉकी में लगा देंगे। अब सिंपल सी बात है, जॉकी को यहाँ टच कराओगे यहाँ अलग अलग पॉइंट पे, तो इस गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब ये अरेंजमेंट आपका सही है या गलत है उसको जानने का तरीका समझ लीजिएगा, क्योंकि आप जब आईएससी बोर्ड में जाएंगे प्रैक्टिकल देने तो उसमें पेपर आता है और पेपर में अरेंजमेंट बन के आता है, ये चिंता मत करिए, उसमें अरेंजमेंट बना होता है आईएससी बोर्ड में, सीबीएसई में नहीं होता है। स्टेट बोर्ड में कुछ जगह कोई अरेंजमेंट नहीं होता, एग्जामिनर फोन कर देता, देखो मैं आ रहा हूँ, कॉपी लिखवा लेना, ठीक है। कितने लड़के हैं, सात सौ लड़के हैं, सौ रुपया पर हेड, दो सौ रुपया दे देना, ठीक है। गवर्नमेंट बहुत प्रयास करती है कि ये ना हो, लेकिन वो चूँकि म्यूचुअल सिस्टम होता है इसलिए कहीं कहीं हो जाता है, कहीं कहीं नहीं होता है, ठीक है। तो ये सब प्रथा शुरू की प्राइवेट स्कूल वालों ने, गवर्नमेंट नहीं शुरू की, गवर्नमेंट ने नहीं करती। गवर्नमेंट स्कूल में इसलिए नहीं करते क्योंकि इंटरेस्ट हमारा, चूँकि हमारे यहाँ लैब भी होती है, लैब में ऑपरेटर्स भी होते हैं और हर साल पैसा लिया जाता है, उसमें लाना पड़ता है, ऑडिट होती है। प्राइवेट वाले एक बार खरीद लिए तो कौन बार बार, नहीं, हर प्राइवेट की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन कोशिश सब करते हैं कि प्रैक्टिकल में तीस में तीस आए। तो आईएससी बोर्ड में एग्जाम होता है, इसलिए ध्यान से आईएससी बोर्ड वाले ध्यान से पढ़ें, सुनिए ध्यान से। वो एक अलग चीज़ है, वो तो उससे तुमसे क्या मतलब है, उसे तुमसे मतलब थोड़ी है। सुनिए ध्यान से, इस जॉकी को पहले इधर टच कराइए, टच कराया, जब इधर टच कराया तो गैल्वेनोमीटर एक तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक। फिर इस जॉकी को इधर टच कराइए, दूसरी तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगा। अगर एक तरफ टच कराने से एक तरफ डिफ्लेक्ट हुआ, दूसरी तरफ दूसरी तरफ डिफ्लेक्ट हो गया, तो सिंपल सी बात है कि जब भाई देखिए इधर इधर डिफ्लेक्ट हुआ, उधर जाके किधर जाना है, उधर जाना है, तो उधर जाएगा तो जाते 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 तो जीरो पे भी तो आएगा, नहीं आएगा। गैल्वेनोमीटर में ऐसा होता है ना सिस्टम, गैल्वेनोमीटर में ऐसे बीच में जीरो होता है, इधर वन टू थ्री फोर, इधर वन टू थ्री फोर होता है, एमीटर तरह नहीं होता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। अब जॉकी को ऐसी जगह टच कराते हैं कि जहां पर गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन ना हो, तो उस समय हम कहते हैं कि meter bridge कैसा है, बैलेंस्ड है, ठीक है। अब इसको एक्सपेरिमेंट करने के लिए आपने यहां से कोई रेजिस्टेंस निकाला होगा, रेजिस्टेंस बॉक्स से, यहां से हमने क्या निकाला, रेजिस्टेंस are निकाला है, जितना भी निकाला, दो ओम चार ओम जो भी निकाला है, लेकिन <coughs> निकालते ऐसा है कि ये जो जॉकी है ना लगभग लगभग बीच में जाके बैलेंस शो करे। नहीं ज-, नहीं, बैलेंस बीच में ही करेंगे तब एरर नहीं आएगी, मतलब अगर बैलेंस किनारे शो कर दिया तो एरर आने के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। अब देखिए, यानी ये बैलेंस्ड हो गया meter bridge. अब meter bridge बैलेंस हो गया तो करंट कैसे फ्लो हुई होगी, सुनिए ध्यान से। जब यहां से करंट चली होगी, प्रैक्टिकली देखिएगा, ये आपका एक मेटल स्ट्रिप है, तो करंट का एक रास्ता तो ये दिख रहा है आपको, दिख रहा है, और एक रास्ता ये दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना ये, और इस रास्ते में कोई करंट फ्लो हो नहीं रही है, तो इसका मतलब, हाँ बताएं, यार बता रहा हूं कि बैलेंस करना है आपको। जब आपका गैल्वेनोमीटर एक बार इधर डिफ्लेक्ट हुआ है, उधर उधर डिफ्लेक्ट हुआ है, तो ऐसे ऐसे जब ऐसे आया होगा तो एक समय जीरो पे आया होगा, नहीं आया होगा। अगर गैल्वेनोमीटर एक तरफ कराओगे इधर डिफ्लेक्ट हो गया, दूसरी तरफ इधर डिफ्लेक्ट होना है, तो बीच में जब उधर आएगा तो बोले उधर वैसे हम तो ऐसे उठाएंगे उधर छुआ देंगे। तो इसका मतलब जब आप उस तार में खिसकाओगे तो इस, होते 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 तभी तो इधर आएगा। तो जीरो कंडीशन में आप लेके आते हो ना, तो उस समय ये वाली दो साइड कैसी होंगी, एडजेसेंट होंगी। और ये जो आपका एजे और बीजे है इसका रेजिस्टेंस पी और क्यू मान लिया, तो व्हीटस्टोन ब्रिज के हिसाब से P upon Q is equal to R upon S हो जाएगा। थ्योरी समझ में आई नहीं आई? इस डायग्राम का जो डिस्क्रिप्शन है समझ में आया पूरा? इसको लिखना पड़ेगा आपको और आज ही लिखना पड़ेगा, अदरवाइज समझ नहीं आएगा। अब जरा समझने की कोशिश करिए। देखो आर अपान एस तो हमें मालूम है, आर हमने रेजिस्टेंस बॉक्स से निकाल रखा है, ठीक है, और एस हमको निकालना है, लेकिन पी हम कैसे निकालें? तो देखिए ये जो वायर आपने लगाया है ना, ये हंड्रेड सेंटीमीटर लंबा है, तो आपने जो जॉकी को टच कराया होगा तो इसकी लेंथ मालूम हो गई होगी ना। तो अगर मैं इसकी लेंथ एल मान लूं तो यहाँ कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस एल, और इसका रेजिस्टेंस है पी, तो आप जानते हैं पी इज इक्वल टू होता है रो एल अपान ए। रो चूंकि पूरे वायर का सेम होगा, वो रेजिस्टिविटी होती है, प्रतिरोधकता वो सेम होती है, और जब उस वाले पार्ट का निकालोगे क्यू का तो आएगा रो और hundred minus L upon A, क्योंकि जो आप वायर लोगे उसका भी area of cross section same होगा। तो जब पी अपान क्यू निकालोगे तो क्या आएगा, L upon hundred minus L. तो यहां देखो by equation one, L upon hundred minus L is equal to R upon S. तो यहां से एस की वैल्यू निकल आएगी R hundred minus L upon L. इस प्रकार से हम अननोन रेजिस्टेंस को निकाल लेते हैं, ठीक है। जब इस रेजिस्टेंस को निकाल रहे होते हैं तो कुछ सावधानियां हम बरतते हैं, ठीक है। उन सावधानियों के बारे में बाद में बात करेंगे, इसे नोट करें पहले आप। अब इसमें कुछ इसकी डीमेरिट्स हैं, कुछ कमियां हैं, उसे समझ लीजिए पहले आप। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया ना, ये, ये Meter Bridge कैसे काम करता है। देखो इसकी डीमेरिट ये है, कुछ बातें पहले समझ लीजिए। पहली बात तो जिसमें करंट फ्लो रही हो रही होती है उसमें ये कॉपर की जो पत्तियां लगी हैं इनमें भी तो करंट जाएगी, तो पत्तियों की लेंथ तो आपने कंसिडर की नहीं। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए आपको एक और अलग से एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा जिसमें इस वायर की लेंथ में पत्ती की लेंथ भी ऐड करनी पड़ेगी। माने ये एल है और ये पत्ती फाइव सेंटीमीटर लंबी है, तो आप एल प्लस फाइव लिखेंगे उसको, ठीक है, उधर भी फाइव जोड़ेंगे। ये करते नहीं हम हैं, अपने बोर्ड के प्रैक्टिकल नहीं करते हैं, लेकिन जब हम प्रैक्टिकल ऐसी जगह कर रहे होते हैं कि हमको इसका एक्यूरेट वैल्यू चाहिए, जहाँ करंट अगर टेन एम्पियर है तो टेन पॉइंट वन ना हो जाए। भाई मान लिया हमको कहीं सर्किट में लगाना है, हमारे सेटेलाइट में लगाना है, रेजिस्टेंस लगाना है, या हमको कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट बनाना है जो सेंसिटिव बने, तो उसके लिए तो एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए ना, वहाँ एक्सपेरिमेंट किया जाता है। तो उसके लिए हमको इस स्ट्रिप की लेंथ को भी कंसिडर करना पड़ेगा। ये हमें लिखना है, प्रैक्टिकल में नहीं करना है हमको, ठीक है। दूसरा इसमें जो दिक्कतें होती हैं, देखिए ध्यान से, ये बताइए, जब आपने स्केल लिया, जरा सावधान, कि जब स्केल आपने लिया इस प्रकार से, इधर देखिए ये एक मीटर लंबी स्केल है, इसका ये जीरो है, ये हंड्रेड है, ठीक है। आपने तार इसको लिया है भाई साहब, तो दिमाग जब बताया जाएगा तो ज़्यादा स्टाइल इधर देखिए, जब तार आपने लिया तो तार को अगर पत्ती में चिपकाना है तो तार को नीचे उतारना पड़ेगा। भाई पहले ये आपका स्केल तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक लगी होगी ना, लेकिन इस, इस तार को आप इस पत्ती के अंदर दबाओगे कैसे? तार को नीचे उतारोगे, नीचे उतार के इस पत्ती के अंदर ले जाओगे, तब उसको जो है टांका लगाओगे, उसको सोल्डरिंग करोगे, ठीक है। इसका मतलब तार आपका जो जीरो जो है, तार एक्चुअली एग्जैक्ट जीरो पे तो है नहीं, स्केल तो यहाँ से लगी है ना, और स्केल का जीरो ये लिखा हुआ है, तो तार तो आपका थोड़ा लंबा है वो, तो इस वजह से वो एग्जैक्ट रीडिंग नहीं ली जा सकती। उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए इसकी पोजीशन चेंज कर देते हैं। मतलब जैसे हमको पाँच रीडिंग लेनी है, प्रैक्टिकल या तो पाँच होता है या सात होता है, पाँच लेनी है, ठीक है, तो हम इसको यहाँ लगा देंगे, इसको यहाँ लगा देंगे, मतलब दो तीन तीन रीडिंग लेंगे ऐसे ही, और दो रीडिंग तीन रीडिंग के लिए इसकी पोजीशन चेंज कर देंगे, ठीक है। तीसरी बात, ये जो वायर है उसकी लेंथ जो है वो लगभग एक जैसी, सॉरी जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है सेम होना चाहिए, मतलब कहीं मोटा कहीं पतला वायर ना हो। प्रैक्टिकल करते वक्त जॉकी को आप पकड़े, ऐसे जॉकी को दबाए, ये ऐसे रगड़े दे रहे हैं, पता चला ससुरा तार टूट गया, तार पतला हो जाएगा ना, तो तार को आप इसको रगड़िए नहीं, इसको टच कराते हुए ले जाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिकल काफ़ी देर तक ना करें, अगर करंट लगातार फ्लो होती रहेगी तो तार का रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा, हीटिंग इफेक्ट उसमें आ जाएगा। तो ये उसकी कुछ डिमेरिट्स हैं, ठीक है। तो दूसरी एक चीज़ कभी-कभी आती है, एक वर्ड आता है आपका, आ, क्या कहेंगे, शंट, एक वर्ड हो जाता है, यहाँ करना नहीं है, शंट होता है। देखिए गैल्वेनोमीटर बड़ा सेंसिटिव होता है, आगे पढ़ाया जाएगा, बड़ा ही सेंसिटिव होता है। अगर ज़्यादा करंट इससे फ्लो करा दी तो वो खराब हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, उसमें शंट लगा देते हैं, ऐसे शंट लगा देते हैं।
ठीक है। तो होता क्या है, जब करंट यहाँ से जाती है ना, ये तो करंट यहाँ जाएगी नहीं पहली बात तो, लेकिन शुरुआती दौर में जब आप रीडिंग ले रहे होंगे तब तो करंट जाएगी ना। जिस समय आप एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे, हमने कहा इधर लगाओ, डिफ्लेक्शन इधर होगा इधर होगा, तो करंट जा रही है उसमें, तो उसमें यहाँ शंट लगा देते हैं। <clears throat> तो होता क्या है, जितनी करंट गैल्वेनोमीटर में जानी है उतनी चली जाती है, रेस्ट शंट <clears throat> के माध्यम चली जाती है, ठीक है। तो इसको शंट कहते हैं। और जब आपका जीरो डिफ्लेक्शन हो जाता है तो इस शंट को हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। ये प्रैक्टिकल में आपका नहीं होता है, क्योंकि बैटरी खुद थकी हुई होती है, पहले तो करंटे दे दे, वो तो गैल्वेनोमीटर को तो बाद में खराब करेगी जा करके, ठीक है। और शंट के बारे में हम लोगों को पहले से जानकारी थी, आपने देखा होगा, जैसे कुछ कोई बात कहीं हो रही है, आपने यहाँ से सुना और घर में सब बता दिया, और चाची ये कह रही थी, फिर ये कह रही थी, फिर ये कह रही थी, और ये भी कह रही थी, थोड़ी देर बाद याद है और मम्मी ये भी कह रही थी, यानी आपने सब कुछ सुना। और कभी-कभी आप कहते हैं कि भाई आप वहाँ गए थे, क्या बातें हो रही, बोले कुछ अंट संट बक रहे थे। तो अंट संट का मतलब क्या होता है, ये गैल्वेनोमीटर में ऐसे नहीं गया, ऐसे आपने सप्लाई दे दी करंट की, ऐसा बोलते हैं ना अंट संट। तो अंट संट का मतलब आपने पूरी बातें नहीं सुनी, तो यानी शंट की जानकारी हमारे हम हमारे जो बुजुर्ग लोग थे उनको पहले से थी। ये साइंटिस्ट बाद में खोजे हैं कि आप सीधे गैल्वेनोमीटर से मत पास कराइए, करंट को इधर से पास करा दीजिए, उसको क्या कहते हैं, अंट संट बकना, ठीक। तो इसको कर लीजिएगा, ओके।